तो सबसे पहले आपको दिखाती हूँ मंडप। मंडप केले के पत्ते से बनाया जाता है और मैं और मेरी ननंद बना रहे हैं। तो इसको बांध के और जो नीम में नीम में जो डालियाँ होती हैं उनका छोटे छोटे होते हैं, क्या बोलते हैं उनको पता नहीं, तो उनसे उनकी हेल्प से हम लोग इसको सब पूरा प्रॉपर सजा देंगे और रस्सी की हेल्प से बांध देंगे। तो ये चौक है और फिर इसको हम लोगों ने कुछ ऐसे सजाया है। तो कैसे सजाया है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो बनने के बाद कुछ ऐसा बन गया है और इसमें फूल वूल लगा के सजा दिया गया है। इसमें बैठा दिए गए हैं भगवान को, जो कि मिट्टी की मूर्तियां बनती हैं हमारे यहाँ। और ये सारे फल चढ़ाने के लिए हैं, अभी हम लोग इनको चढ़ाएंगे। तो ये सब कुछ रखा है चढ़ाने वाला सामान। बाकी और भी पूजा का सामान है तो वो मैं बेलपत्र वगैरह है और समी की पत्तियां, दूब है जो कि भगवान में चढ़ाया जाता है, वो सारी चीज़ें हैं इसमें।
Hi everyone, welcome to my channel Ruchi style and tips. और जय भोलेनाथ जी, कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे एंड फिट होंगे। तो आज हमारे यहाँ है तीज और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ हमारे यहाँ तीज कैसे मनाया जाता है। तो कई बार क्या होता है, आपके यहाँ कोई दूसरा रीति रिवाज होता है, हमारे यहाँ कोई दूसरा होता है। तो आपके यहाँ जो भी है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि शाम है, शाम हो गई है तो इसलिए थोड़ा सा पिक्चर में अगर मेरी वीडियो में थोड़ी सी कमी हो तो उसके लिए I am so sorry, माफ़ करिएगा, क्योंकि इतना प्रॉपर लाइट नहीं हो पाता है गांव में। और तो फिर चलो आपको दिखाती हूँ पूरा सब कुछ। और जो आपके यहाँ होता होगा आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, जो मेरे यहाँ होता है वो तो मैं आपको दिखा ही रही हूँ। तो चलिए फिर चलते हैं सबसे पहले अपने रणभूमि रणभूमि में, कर्मभूमि में, मतलब कि अपने किचन में, और दिखाती हूँ आपको क्या क्या बनाते हैं।
उसके बाद ये सारी चीज़ें हैं, इनको बना लिया जाता है और इनको बनाया जाता है बेसन से और आटा से। तो ये भगवान के गहने हैं जो कि बनाए जा रहे हैं। और इस टाइम पे मक्खियाँ बहुत हो गई हैं बारिश की वजह से या फिर हमारे घर छोटा बच्चा आया है उसकी वजह से, ए, पता नहीं कैसे, जैसे बच्चे को होता है ना कि दूध वगैरह कहीं पे भी पिला के उसको फिर उसका बॉटल रख दिया जाता है, तो हो सकता है उसकी वजह से हो या फिर बारिश की वजह से भी हो सकता है। तो ये सारी तो आभूषण हैं माता रानी के और प्रभु के, डमरू वगैरह, ये सब कुछ कुछ ऐसे बना दिए जाते हैं और उसके बाद फिर उनको चढ़ाया जाता है। तो अगर आपके यहाँ भी ये होता है तो मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे मायके में शायद ये नहीं होता।
तो सबसे पहले मैं आ गई थी बनाने पुआ, जो कि पुआ भी हमारे यहाँ चढ़ाए जाते हैं। तो पुआ और जो छोटी पूड़ियाँ होती हैं जो चढ़ाने के लिए, उनको घी में निकाला जाता है। तो यहाँ पे मैंने घी डाल दिया है और पुआ बना रही हूँ। तो पुआ और हाँ, ये सारी चीज़ें नहाने के तुरंत बाद बनाई जाती हैं, क्योंकि नहाया जाता है हमारे यहाँ चार या पाँच बार पूजा किया जाता है, चार बार पूजा किया जाता है। तो चार बार हम लोग नहाते हैं, चार बार पूजा करते हैं, इसीलिए हम लोग सिंदूर एक भी टाइम पे नहीं लगाते हैं। उसका यही रीज़न है कि सिंदूर अगर लगा लो तो आप नहा नहीं सकते हो, तो इसलिए बार बार सिंदूर नहीं लगाया जाता। सिंदूर सिर्फ एक बार ही लगाया जाता है, वो भी दूसरे दिन जब हम पूजा करते हैं तो दूसरे दिन लगाते हैं। जिस दिन तीज होती है उस दिन हम लोग सिंदूर नहीं लगाते हैं। और पुआ यहाँ पे सारे बन चुके हैं, अब पूड़ियाँ बन रही हैं। तो ये वाली जो घी में बनेंगी वो यहाँ पे बनेंगी, बाकी सारी रिफाइंड ऑयल या फिर बहुत से लोग सरसों के तेल में भी बनाते हैं, लेकिन मैं रिफाइंड ऑयल में बनाऊंगी। तो ये घी वाला सारा सामान निकाल के फिर इसी कढ़ाई में बना लूँगी। अभी सबसे पहले घी का सामान बनाऊंगी और इसको अलग रख देना होता है, ये भोग लगाया जाता है इसका। फिर दान करने के लिए जो भी पूड़ियाँ बनती हैं उनको ऐसे रिफाइंड में निकाल दिया जाता है। तो यहाँ पे घी वाली कढ़ाई में ही मैंने रिफाइंड डाल दिया था और ये फिर जो गहने जेवर वगैरह हैं इनको निकाल लिया है। तो इसी में अब पूड़ियाँ भी निकालूंगी जो दान करने वाली होंगी, क्योंकि हमारे यहाँ दान भी किया जाता है पूड़ियों का और भोग भी लगाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग घी वाली निकालते हैं, क्योंकि घी वाली भोग लगाने वाला सामान सब कुछ घी में बनेगा और जो दान करने वाला सामान है वो सब कुछ रिफाइंड में बनेगा। तो यहाँ पे ये रिफाइंड में कर लेंगे। और हाँ, आपके यहाँ रिफाइंड में बनता है या घी में, ये सब कुछ बनता है या नहीं, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और आप व्रत रखते हो या नहीं, ये भी आप मुझे बताओ। तो तीज में mehndi का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है, इसलिए हम लोग mehndi भी लगा रहे थे। और mehndi ज़्यादा अच्छी से लगाने नहीं आती है, लेकिन जितना आती है उतना तो लगाएंगे ही लगाएंगे। तो हम सब लोगों ने, जितने लोग ने व्रत रखा था उन सारे लोगों ने mehndi भी लगाया है।
नहीं लगा लिए लाली यार।
एक टाइम भी बिताने का तरीका होता है, तो सबके हाथों में आपको mehndi ज़रूर मिल जाएगी आज के दिन हमारे यहाँ।
अभी मैं नहा के आ गई हूँ और तैयार हो गई हूँ लगभग, क्योंकि इस टाइम पे हमारे यहाँ अच्छे से मेकअप नहीं करते हैं। मतलब जैसे आलता हो गया और सिंदूर हो गया, ये सब कुछ नहीं लगाते, क्योंकि अभी हम लोग एक बार सुबह में पूजा करेंगे, वो वाली पूजा मेन होती है। मैंने पहनी है साड़ी रेड कलर की, तो ये वाली साड़ी मैंने पहनी है। इसको क्यों पहनी है? क्योंकि मेरा अचानक से मन किया कि मैं रेड साड़ी पहनती हूँ, बस फिर मैंने रेड पहन ली। वो वाली साड़ी जो मैंने आपको कल वीडियो में दिखाई थी उसको मैं अब कल सुबह पहनने वाली हूँ। तो चलो फिर पूजा करते हैं और दिखाती हूँ आपको। और ये मैंने पहनी है चूड़ियाँ, और ये छोटी सी बिल्कुल पतली सी रिंग पहन ली है, ज़्यादा कुछ पहनने का मन नहीं है क्योंकि व्रत हूँ। और बस वही अपना मंगलसूत्र पहन लिया, बस थोड़ा बहुत पहन लिया, बाकी अब कुछ नहीं पहना। तो चलो चलते हैं फिर पूजा में और दिखाती हूँ आपको अपनी पूजा।
तो पूजा की विधि तैयार तैयार हो गई है, क्या मैं बोल रही हूँ, पूजा की विधि शुरू हो गई है। और पूजा करने के लिए सबसे पहले इसमें जो दूध का हम लोग बनाते हैं पंचामृत, उससे रुद्राभिषेक करते हैं और उसके बाद फिर सारी चीज़ें गंगा जल चढ़ाएंगे, फिर जो जल होता है नॉर्मल सा उससे उसको चढ़ाएंगे। फिर ये मैं यहाँ पे लिख रही हूँ राम सारी पत्तियों में, क्योंकि सारी पत्तियों में राम लिख के लिख के ही चढ़ाया जाता है। तो फिर उसके बाद बाकी सब कुछ जो भी करना होगा वो करेंगे। और यहाँ पे दीपक जला के भी रख दिया गया है, तो चंदन वगैरह लगा दिया गया और चंदन लगाने के बाद माला पहना दिया गया। माला सब लोग पहनाएंगे, जितने लोग भी होंगे व्रत होंगे, तो एक एक या दो दो जिसको जो पहनाना होगा वो सब कुछ पहना देंगे हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग अभी माला पहना देते हैं। अब ये सारे फल चढ़ा देने हैं। तो फल हमारे यहाँ पांच तरह के, सात तरह के, जितनी भी तरह के मिल जाए उतनी तरह के एक एक सुबह चढ़ाना होता है, एक एक शाम में चढ़ाना होता है। तो जितनी भी वैरायटी मिली है यहाँ हम लोगों को, हम लोगों ने सब कुछ चढ़ा दिया है। तो ये सब कुछ चढ़ गया है, जो सुहाग की चीज़ें थी, जो भी मैंने आपको दिखाया था, बिछिया और साड़ी वगैरह जो भी था वो सब कुछ मैंने आपको पहले ही वीडियो में दिखा दिया, इसलिए जो भी चीज़ें थी सब कुछ चढ़ा दिया गया है भगवान को। और सब कुछ समर्पित करने के लिए जल अर्पित कर दिया गया, मतलब आपको सब कुछ समर्पित है, आप सब चीज़ ग्रहण करो। तो यहाँ पे हमारी पूजा संपन्न हो गई और अब हम करने लगे हैं हवन। हवन के बाद फिर आरती करेंगे। तो पूजा जो भी होती है उसके बाद में हवन करते हैं। हवन कर हमारे यहाँ बनाया जाता है, वो मैं किसी वीडियो में आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि हम लोग हवन कैसे बना के रखते हैं। और जब भी ये हवन किया जाता ना तो इतनी बढ़िया खुशबू घर में आती है, इतना मतलब एक पॉजिटिविटी घर में आ जाती है।
हरि शिव ओमकारा, आप भुज दस भुज के सोहे, शिव दस भुज सोहे, शिव जी को
तो पूजा हो चुकी है और सुबह की पूजा करने के बाद पूरा जो शाम का प्रोसेस होता है वही सब कुछ सुबह का भी होता है। तो सुबह की पूजा होने के बाद फिर हम लोग जाएंगे, इसको मूर्ति जो भी बनी है इनको विसर्जित करेंगे। और इनको विसर्जित करेंगे हम लोग, एक छोटा सा पुल है तो वहीं पे जाके बहते हुए जल में प्रवाहित करना है। तो चलिए आज मेरे साथ आप भी कर लीजिए थोड़ी सी सैर गांव की। तो ये आ गए हम लोग पुल पे और हम, मैंने बोला था कि गांव की सैर करवाती हूँ, लेकिन इतना ज़्यादा अंधेरा था कि कुछ हो ही नहीं पाया। तो यहाँ पे हम लोगों ने विसर्जित कर दिया है और ये मेरी चाची जी हैं तो ये भी अपना इसी टाइम पे विसर्जित कर देंगी। नीचे बहता हुआ जल है।
तो सब ऐसे होता है, इसका पूरा, पूरी विधि यही होती है मेरे घर में। तो ये वाली साड़ी मैंने पहनी थी और कुछ ऐसी लग रही है साड़ी, बहुत सिंपल सी थी, कुछ ज़्यादा बहुत भारी भारी नहीं पहना था, बस यही सिंपल सी साड़ी पहन लिया था। और कैसी लग रही हूँ ये भी बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में।
तो पूजा हो गई है और मतलब कि सुबह की पूजा हो चुकी है, व्रत हमारा संपन्न हुआ। और ये वाली मैंने पहनी थी साड़ी, तो मैं अभी हूँ किचन में, बना चाय वाय पी चुकी है, दाल में सीटी आ गई है, शायद आपको आवाज़ भी आ रही होगी। तो दाल में सीटी आ चुकी है, सब्जी बन चुकी है, चावल मैंने धुल के रख दिया है, अब चावल चढ़ाना है। चाय वाय सब पी चुकी। तो हमारे यहाँ जो व्रत खोला जाता है उस टाइम पे सबसे पहले शरबत पिया जाता है, मतलब कि व्रत खोलने का जो प्रोसेस होता है वो शरबत से शुरू होता है। तो कहते हैं ना कि तुरंत आप व्रत थे, पूरा दिन आपने कुछ नहीं खाया है, खाया होता है छत्तीस घंटे तक, उसके बाद आप डायरेक्ट वजन चीज़ें खाने लगोगे, मतलब भारी चीज़ें, तो वो नुकसान। इसलिए सबसे पहले शरबत से हम लोग व्रत खोलते हैं। फ्रिज पे, फ्रिज के ऊपर फल वल सब ढेर सारे रखे हैं। ये mehndi मैंने लगाई थी, इधर कुछ नहीं लगाया था, इधर लगाया था। ये छोटी सी एकदम बिल्कुल रिंग पहन ली थी, तो बस ये इतना ही पहना था। ये मेरा वाला मंगलसूत्र जो कि मैं हमेशा पूजा में पहनती हूँ, ये शादी पे मुझे मिश्रा जी ने दिया था ये वाले। और बस चूड़ियाँ पहन ली, उसके बाद बाकी ज़्यादा कुछ नहीं किया। तो ये थी पूजा, होप आपको अच्छी लगी होगी। आपके यहाँ कैसे होता है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और अगर आपके यहाँ कुछ और होता है तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। फिर से मिलूंगी एक बहुत अच्छे ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।